एक ही दिन में पैसा दस गुना कर सकते हैं options trading करके। एक ही दिन में पुट ऑप्शन में पैसा तीन गुना, कॉल ऑप्शन में पैसा दो गुना, सिर्फ बाइंग करके, नेकेड बाइंग करके। Strike price एक ऐसी वजह है जिसकी वजह से ऑप्शन ट्रेडर्स को नुकसान होते हैं। जितने भी न्यूबीज हैं, नोविस ट्रेडर्स हैं, वो दुनिया के टेलीग्राम चैनल्स पे घुसे हुए हैं दुनिया भर के। उनको लगता है कि यहां से टिप ले लो, वहां से टिप ले लो। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि वो out of the money options को ट्रेड करते हैं, कोई deep out of the money trade करता है, कोई deep in the money trade करता है, किसी को ये समझ नहीं आता कौन सी ऑप्शंस को राइट करें, कौन सी ऑप्शंस को बाय करें। Strike price कैसे चूज करें, इस वीडियो का जो मकसद है वो आपको ये समझाना है कि Strike Price कब और कैसे चूज किया जाए, क्योंकि अगर आपने ये प्रॉब्लम सॉल्व कर ली तो I can promise you कि आपका ऑप्शन ट्रेड इतना जबरदस्त हो जाएगा और आपकी आधे से ज्यादा समस्या सॉल्व हो जाने वाली है। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देख के जाना क्योंकि डिटेल्ड वीडियो बनने वाली है, थोड़ी सी लेंदी हो सकती है, शॉर्टकट नहीं है क्योंकि ये प्रॉब्लम इतनी गहरी है जिसकी वजह से 99% नोविस ट्रेडर्स बर्बाद हो रहे हैं, पैसा खराब कर रहे हैं। मैं नहीं चाहता कि आप अगर मेरे साथ इस चैनल पे जुड़े हैं, asliscalper के ऊपर में स्कैल्पिंग करना चाहते हैं, डे TRADING करना चाहते हैं, intraday करते हैं, स्विंग करते हैं, कुछ भी करते हैं, अगर ऑप्शंस में पोजीशंस बना रहे हैं तो आपकी जो ये प्रॉब्लम है कि जहां पे how to select the strike price, कौन सी Strike Price पे कब काम किया जाए, मतलब अगर बाजार तेजी में है तो फॉर एग्जांपल 18,400 चल रहा है बाजार, 18,700 ही कॉल ऑप्शन ली जाए या 18,400 की ली जाए या 18,500 की ली जाए, पूरा इसमें देखेंगे। अगर बाजार में मंदी आ रही है, बाजार गिर रहा है, भाव गिर रहा है, तो कौन सी पुट ऑप्शन की Strike Price को खरीदा जाए, किसको राइट किया जाए। ये डिटेल्ड वीडियो होने वाली गाइस, राइटिंग, बाइंग, बिल्कुल दोनों चीजों को कवर करने वाले डिटेल्ड वीडियो है, तो प्लीज दोस्तों से शेयर करना क्योंकि आपको मालूम है कि आप ही की तरह बहुत सारे लोग इस option trading का शिकार हो रहे हैं, इस प्रॉब्लम का शिकार हो रहे हैं, जिनको ऑप्शन को बाय करना तो आता है, एग्जिट करना नहीं आता, क्योंकि उनको ये ही नहीं पता कि उन्होंने लिया क्या है। तो सबसे पहले identify your problem and that is how to select the strike price. So let's get started and enjoy this video. दोस्तों ये एनएसई की option chain है जिसमें एक साइड में कॉल्स का डेटा होता है, एक साइड में पुट्स का डेटा होता है, जिसको हम option chain कहते हैं। इसको एक्सेस करने के लिए आप सिर्फ गूगल पे एनएसई option chain करेंगे तो सीधा पहला लिंक यही खुल के आएगा। अब यहाँ पे जो मिडल कॉलम है, देखिए सबसे पहला इंपॉर्टेंट कॉलम है दैट इज स्ट्राइक. यहाँ पे स्ट्राइक का मतलब है वो Strike Prices, लोगों को ये ही नहीं पता कि स्ट्राइक होती क्या है, Strike Price होता क्या है। इसको थोड़े से एग्जांपल से समझाऊंगा, वीडियो डिटेल में होने वाली है जो आपको ये कंटेंट कहीं नहीं मिलने वाला है। दोस्तों Strike Price का मतलब है कि मैं चाहता हूं कि भाव उस Strike Price तक जाके हिट करे। फॉर एग्जांपल अगर Nifty 18,400 चल रही है और अगर मैं 18,500 की बात कर रहा हूं तो शायद मैं तेजी में हूं, शायद मैं चाहता हूं कि 18,500 तक भाव स्ट्राइक करेगा, टच करेगा। ये वैसा ही है जैसे फॉर एग्जांपल आपने किसी गेंद को एक दीवार पे फेंका, you throw something on a wall like ball, right.
अगर आपके फेंकने में थ्रो करने की ताकत अच्छी है तो शायद that ball can strike the wall, अगर नहीं तो शायद वो वॉल से थोड़ा सा पहले गिर जाएगी। अगर आपने थोड़ा हल्के प्रेशर से फेंका होगा तो शायद वॉल को स्ट्राइक ना करे। तो मेरी इंटेंशन तो है, मेरा स्ट्राइक पॉइंट है वॉल, मैंने जिस स्ट्रेंथ से उस बॉल को थ्रो किया है, अगर स्ट्रेंथ है तो शायद उस Strike Price को हिट करेगी या उस वॉल को हिट करेगी। वैसे ही option chain की जितनी भी स्ट्राइक प्राइसेस आपको दिखाई दे रही है, आप तेजी का सौदा कर रहे हैं, आप मंदी का सौदा कर रहे हैं, वैसे ही आपकी जो Strike Price आप चूज कर रहे हैं, इसका मतलब यह है कि आपकी इंटेंशन है भाव वहां तक जा सकता है। बाजार वहां तक जाएगा या नहीं जाएगा ये समय बताएगा, ये डेटा को रीड करने पे आपको पता लगेगा। आपको बाजार में समझना होगा इस डेटा को। This is the key. दोस्तों, मैं पिछले इतने सालों से जब से आपको पढ़ाने के सिलसिले में आया हूं या अपना ट्रेड आपके साथ कर रहा हूं, आपको पता होना चाहिए मेरा पूरा पूरा फोकस option chain के ऊपर होता है। मेरी 99% की एक्यूरेसी क्यों है, 1% क्यों छोड़ रहा हूं? चलो बाजार है, बाजार किसी को भी झटका दे सकता है, हम भी उसको मानने को तैयार है, बट 99% ये बहुत बड़ी एक्यूरेसी है। This comes only with option chain. इतने क्लासेस मैंने ली हैं लोगों को, इतने लोगों को समझाया है, उसमें से भी आप समझ के देखिए जो शिद्दत से option chain को स्टडी करते हैं पैसा बनाने माला माल है। जो सोचते हैं डेटा डिफिकल्ट है यार, ये Strike Price समझ नहीं आया, ये ऑप्शन डेटा समझ नहीं आया, चलो कुछ और ट्राई करते हैं, आज मूविंग एवरेज पे चले जाते हैं, आज बॉलिंजर बैंड पे चले जाते हैं, जा सकते हैं, आपकी मर्जी है। बट जैसी एक्यूरेसी मैं लेके आता हूँ अपने ट्रेड्स के अंदर में, अगर आप चाहते हैं तो आपको भी इस डेटा को समझना होगा। डेटा कैसे समझना है उसके लिए हम बाद में किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे या कुछ और जरिया रखेंगे। बट आज का जो टॉपिक है how to select the strike price, उस पर आगे बढ़ते हैं। तो Strike Price पहली बात वो प्राइस है जहां हम चाहते हैं बाजार जाएगा। 18,500 चल रहा है, आपको लगता है मंदी 18,400 जा सकता है, तो 18,400 की Strike Price का मतलब है मैं चाहता हूं कि 18,400 तक बाजार जा सकता है। इस option chain में आपको दो तरह के कलर्स दिखाई दे रहे हैं, एक येलो टाइप का कलर है, एक व्हाइट टाइप का कलर है। येलो जो भी है, फॉर एग्जांपल कॉल साइड के जितने भी येलो स्ट्राइक प्राइसेस हैं, येलो कलर्स हैं, ये है call in the money call options. वैसे ही पुट ऑप्शंस में जो येलो पार्ट है वो सारी in the money put options है। मतलब अगर भाव बढ़ता रहेगा अठारह पांच सौ, छह सौ, साढ़े छह सौ, सात सौ, ये in the money put options है। कॉल ऑप्शंस के लिए गिरता हुआ भाव इन द मनी रहेगा, स्ट्राइक प्राइसेस 550, 500, 450, 400, जितनी भी स्ट्राइक प्राइसेस हैं सब के सब इन द मनी है। और जितना नीचे जाएंगे वो डीप इन द मनी हो जाएगा। वैसे ही पुट ऑप्शंस के लिए अगर आप भाव 500 पे खड़ा हुआ है, आप 19,000 की पुट ऑप्शन की बात करें तो वो deep in the money put option है। वैसे ही व्हाइट वाला जो पार्ट है वो आउट ऑफ द मनी है। ट्रेडर्स की प्रॉब्लम क्या है, आपकी प्रॉब्लम क्या है कि आपको ये समझ नहीं आता क्या लिया जाए। आप सोचते हैं सस्ता बेहतर है, सस्ता बेहतर नहीं होता दोस्तों। देखो ऑप्शंस का जो प्राइस है वो बहुत सारे फैक्टर्स मिलकर तय करते हैं। उसमें सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं दो factor, which is time value and the intrinsic value. जैसे जैसे आप एक्सपायरी के पास आते हैं उसकी वॉलेटिलिटी, उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट, उसकी बाकी चीजें खत्म होने चली जाती है, टाइम वैल्यू खत्म हो जाती है, बचता है तो सिर्फ इंट्रिंसिक वैल्यू। तो out of the money options में इंट्रिंसिक वैल्यू जीरो हो जाती है, इसलिए वो खुद भी जीरो हो जाती है क्योंकि उसमें टाइम खत्म हो जाता है, वेगा खत्म हो जाता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट खत्म हो जाता है, सभी चीजें खत्म हो जाती है। मेन फैक्टर है इंट्रिंसिक वैल्यू, असली हैसियत, असली औकात, असली जान उस ऑप्शन की, वो है Strike Price, वो है उसकी इन द मनी।
तो जितनी भी in the money strike prices है उसके अंदर में इंट्रिंसिक वैल्यू बचती है, इसलिए वो ऑप्शंस कभी भी जीरो नहीं होती। पहली बात तो ये करेक्शन कर लीजिए कि जब भी आप ऑप्शंस को बाय कर रहे हैं, आपका रुझान, आपका टेस्ट, आपका इंटरेस्ट उसको ऑप्शंस को बाइंग करने के लिए इन द मनी ऑप्शंस में होना चाहिए। Out of the money options को भी आप बाय कर सकते हैं। अगर आप सपोज करो मंथली एक्सपायरी है, आप मंथ के स्टार्टिंग में बात करें तो हो सकता है अभी क्योंकि तीस दिन का महीना पड़ा हुआ है, बीस दिन बचे हैं आपकी एक्सपायरी में, हो सकता है पंद्रह दिन बचे हो, तो टाइम वैल्यू की वजह से, वेगा की वजह से आपको out of the money options में भी पैसा मिल सकता है। बट अगर आप deep out of the money खरीद लेते हैं तो वहां प्रॉब्लम बढ़ जाती है। फॉर एग्जांपल आपने अठारह पाँच सौ का भाव चल रहा है, मुझे लगता है यार ये Nifty ना अठारह हज़ार आठ सौ, अठारह हज़ार नौ सौ हो सकती है, तो मैं उन्नीस हज़ार की कॉल ऑप्शन खरीद रहा हूँ। देखिए आज उन्नीस हज़ार की ऑप्शन चल रही है नब्बे पैसे, सिर्फ नब्बे पैसे। अठारह हज़ार आठ सौ की ऑप्शन चल रही है एक रुपए पंद्रह पैसे, अठारह छह सौ की ऑप्शन चल रही है मात्र बाईस रुपए। वहीं अगर आप देखेंगे तो अठारह हजार की कॉल ऑप्शन चल रही है पांच सौ छियालीस रुपए। एक छोटी सी एक्टिविटी करते हैं, कैलकुलेटर खोलते हैं, आपको ब्रेक इवन सिखाता हूं ताकि आपको बिल्कुल ये वीडियो एक कंप्लीट वीडियो होने वाली है how to select the strike price के ऊपर में। देखिए अठारह हजार की जो कॉल ऑप्शन है, पुट ऑप्शन भी करके दिखाऊंगा, ब्रेक इवन निकालना सीखिए। अठारह हजार की कॉल ऑप्शन का भाव चल रहा है पांच सौ छियालीस रुपए नब्बे पैसे, five forty six point ninety. Add करेंगे, प्रीमियम को ऐड करेंगे कॉल ऑप्शन में तो आपका ब्रेक इवन आएगा अठारह हजार पांच सौ छियालीस। आज की Nifty की एक्सपायरी कहाँ है? अठारह हजार पांच सौ चौंतीस। तो मतलब ये जो भाव है कहीं ना कहीं 534 के 546 नजदीक है। समझ रहे हैं आप, इन द मनी में ये जान है। वहीं आउट ऑफ द मनी एक बार देख लेते हैं। वहीं अगर मान लीजिए हमें उन्नीस हजार की कॉल ऑप्शन को लेना है तो उन्नीस हजार प्लस पॉइंट नाइनटी कितना दूर है, बात समझ में आई? आई होप अभी तक आपको आधी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो चुकी होगी। अठारह हजार पांच सौ की कॉल ऑप्शन को देखिए सेवेंटी टू रुपीज की, अठारह हजार पांच सौ की कॉल ऑप्शन में प्रीमियम ऐड करते हैं कितने रुपए की, सेवेंटी टू रुपीज की। मेरा ब्रेक इवन आता है अठारह हजार पांच सौ बहत्तर। मैं फाइव थर्टी फोर का जो करंट मार्केट प्राइस है उससे अब दूर हूं कितने, फोर्टी पॉइंट के आसपास। तो इन द मनी महंगी जरूर है। अब देखिए अठारह हजार एक सौ पचास की कॉल ऑप्शन को देखिए, अठारह हजार एक सौ पचास की कॉल ऑप्शन की Strike Price का प्राइस कितना चल रहा है, ये देखिए थ्री नाइनटी सेवन। इसमें अगर ऐड करेंगे थ्री नाइनटी सेवन तो मेरा ब्रेक इवन आता है अठारह हजार पांच सौ सैंतालीस, भाव चल रहा है पांच सौ छत्तीस, कितना नजदीक है भाव के। तो इस ऑप्शन को क्या आप सोच के देखिए, अगर अठारह हजार पांच सौ से अठारह हजार तीन सौ भी Nifty हो जाती है तो क्या ये ऑप्शन जीरो हो जाएगी? बट अठारह हजार पांच सौ के ऊपर वाली जितनी भी Strike Price है वो सब जीरो हो जाएंगी अगर आपने उसको पोजिशनली करी किया है। पहली बात, आज का बाजार आजकल वॉलेटिलिटी बहुत ज्यादा है, अनसर्टेनिटी बहुत ज्यादा है, आपको पता नहीं ओवरनाइट पोजीशंस क्या होने वाली है। तो यहाँ पे आप एक तो आउट ऑफ द मनी को कैरी बिल्कुल मत लीजिए, क्राइम है, क्राइम। अठारह हजार पांच सौ भाव चल रहा है, अठारह हजार तीन सौ, चार सौ, दो सौ, एक सौ, अगर महंगा भी लिया है आपने तो कहीं ना कहीं स्कोप है उसमें एवरेज करने का, निकलने का चांस बना रहेगा। तो पहली गलती मत कीजिए, out of the money options को लीजिए मत। Out of the money options को आपको कैरी करने की जरूरत नहीं है इस एक्सपेक्टेशन में कि आज नब्बे पैसे का सौदा है, शायद पच्चीस हो जाए, शायद चालीस हो जाए, आपके कर्जे खत्म हो जाए, आपकी इनकम बन जाए, आप मल्टीप्लायर आपको मिल जाए, आप करोड़पति हो जाए रातों रात। ऐसा नहीं है। ये रातों रात करोड़पति होना डेंजरस है, ये सोच ही डेंजरस है।
ऐसे नहीं होता भाई, कोई नहीं हुआ है, ना कोई हो सकता है। आपको बाजार को समझना होगा, समय देना होगा, तब बाजार आपको सिला निकाल के देगा। वही अब पुट ऑप्शन को देखिए, अब मान लीजिए आज बंदी थी, मैं इसके ऊपर आऊँगा आज इकतीस मई को ये वीडियो शूट कर रहा हूँ आपके सामने, जब भी वीडियो आएगी आप समझ लीजिएगा, डेटा को ट्रैक कीजिएगा। इकतीस मई को हमने सुबह नौ से ग्यारह के लाइव सेशन में आज अठारह हज़ार सात सौ की पुट ऑप्शन को ट्रेड किया। वन फोर्टी फोर के आसपास हमने लिया, वन नाइन्टी सिक्स का टारगेट था, वन फोर्टी फोर से वन नाइन्टी सिक्स बहुत अच्छे पैसे बने। ये मैं चार्ट आपको दिखाता हूँ अठारह हज़ार सात सौ की पुट ऑप्शन को। समझना कि मैंने Strike Price को क्यों सिलेक्ट किया, बहुत इंपॉर्टेंट सीक्रेट आपको दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए 144 के स्टॉप लॉस के साथ हमने लिया था इसको, आज ग्यारह बज के तेईस मिनट पे यहाँ से भागना शुरू हुआ था। ग्यारह बजे सेशन में एंड कर देता हूँ, आपको मालूम है दस चालीस पे मैंने इसको छोड़ा था। उससे उस समय इसका भाव एक सौ पचपन, एक सौ छप्पन रुपए के आसपास था। मैंने कहा था एक सौ वन फोर्टी फोर के स्टॉप लॉस के आपने इसको होल्ड कीजिए, one forty four point thirty का लो लगाया, स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ और प्रीमियम बढ़ के दो सौ तेरह रुपये हो गया। वन फोर्टी फोर से दो सौ दस, दो सौ तेरह रुपये, मतलब ऑलमोस्ट फोर्टी, फोर्टी सेवन परसेंट की रिटर्न हुई है एक ही दिन में। ये पॉसिबल है, पर मैंने ये Strike Price को चूज कैसे किया? पूरे दिन मैंने अठारह हजार सात सौ की पुट ऑप्शन में ही क्यों काम किया, अठारह हजार पांच सौ की कॉल ऑप्शन को ही क्यों चार्ट पे लगा के रखा? ये Strike Price मैंने ये ऐसे चूज की। अब इसके ऊपर आते हैं, पहले ब्रेक इवन निकालना सीखते हैं हम पुट ऑप्शन का। अब देखिए अठारह हजार, जैसे हमने कॉल ऑप्शन में प्रीमियम को ऐड किया था तो उसका ब्रेक इवन निकल के आया था, वैसे ही पुट ऑप्शन को जब आप बाय करते हैं तो उसमें से प्रीमियम को आपको माइनस करना होता है। फॉर एग्जाम्पल अठारह हजार पांच सौ की पुट ऑप्शन का अगर मान लीजिए चल रही है सौ रुपए, तो सौ रुपए के प्रीमियम को आपको उसमें से माइनस करना होगा और आपका ब्रेक इवन आएगा अठारह हजार चार सौ। अठारह हजार चार सौ के नीचे जब बाजार चलेगा तो आपको पैसा मिलना शुरू होगा, ब्रेक इवन वहां पे आएगा। वोलेटिलिटी की वजह से, टाइम वैल्यू की वजह से, समय बचा हुआ है उसकी वजह से मूवमेंट आ सकती है, पर वो मूवमेंट स्थायी नहीं है, टेम्परेरी है। तो कहने का मतलब है कि आपको कब क्या चूज करना है, सबसे पहले इन द मनी. अब कौन सी इन द मनी चूज करनी है ये समझ लीजिए। चलिए चार्ट के ऊपर चलते हैं। Strike Price Select करना बहुत बहुत ज्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर Nifty लगाते हैं। अब Nifty का आज का चार्ट था, Nifty आज यहाँ से वन डे चार्ट पे लगा लेते हैं। ये हमारा आज का चार्ट था। बाजार आज गैप से नीचे की तरफ नौ पंद्रह की पहली कैंडल थी, समझना इसको बड़े ध्यान से। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो एक बार के लिए पॉज करके नीचे लाइक प्रेस कर दो, बस आगे बढ़ो, ठीक है ना, बहुत जरूरी है ये एफर्ट है। ये वीडियो प्रीमियम है गाइस, ये आपको कहीं नहीं मिलने वाली, कोई भी इतने डिटेल में आपको नहीं समझाने वाला है। अठारह हजार पांच सौ चौरानवे के आसपास की ओपनिंग होती है, अठारह हजार छह सौ तीन का हाई लगता है, अठारह हजार पांच सौ सत्तर का लो लगता है पहली कैंडल पे। अब मेरे सामने क्या ऑप्शंस है, कौन सी ऑप्शंस को मुझे चूज करना चाहिए? सिंपल, इकतीस मई का दिन, आज की बात करते हैं, नौ बज के पंद्रह मिनट पे बाजार ने एक रेड कैंडल दी। अब मैं सबसे पहले क्या करूंगा, कौन सी ऑप्शन से मुझे काम करना चाहिए? बाजार चल रहा है अठारह हजार पांच सौ सत्तर के आसपास, तो सबसे पहले आपको ये देखना है कि बाजार कहाँ है, कौन सी Strike Price के आसपास में। अब 570 को लोकेट कीजिए, कहाँ मिलेगा? 550 और 600 के आसपास में, करेक्ट। तो 550 से नीचे की Strike Price क्या है? अठारह हजार पांच सौ। 550 के ऊपर वाली Strike Price क्या है? अठारह हजार छह सौ। अब ज्यादा से ज्यादा आप एक और Strike Price नीचे या एक और Strike Price ऊपर देख सकते हैं, तो मेरा Strike Price सिलेक्शन खत्म हो जाता है। जनरली मैं 550 की जो ऑप्शंस हैं, 550 या 450 या 650, इनको सिलेक्ट नहीं करता हूं। मेन जो गेम होता है मैं राउंड फिगर्स में काम करने की कोशिश करता हूं, वहां पे लिक्विडिटी अच्छी होती है।
तो 18,570 चल रहा है, 600 के पास पे है, तो मैंने 18,600 के ऊपर पकड़ के 18,700 की पुट ऑप्शन को मैंने बाजार में लगा लिया। मतलब 18,700 अगर रेजिस्टेंस है, आप देख सकते हैं, ये तो आपको मैक्स पेन आपको देखना आता है, उसके ऊपर two sixty seven, two lakh sixty seven thousand का ओपन इंटरेस्ट है। कितना क्लियर ओपन इंटरेस्ट है यहाँ पे, तो आपके पास में एक अच्छा खासा मैक्स पेन है। और दूसरी साथ में देखिए आप कॉल ऑप्शन में अगर देखेंगे तो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे आपको दिखाई देता है, one lakh ninety seven thousand नहीं, two lakh twenty five thousand कहाँ दिखाई देता है, अठारह हज़ार पाँच सौ के आसपास में। तो मेरा सिलेक्शन 18,500 और 18,700 के आसपास में हो गया। क्लियर है? मैंने ओपन इंटरेस्ट के डेटा को देख के नहीं निकाला, मैंने ब्लाइंडली निकाला क्योंकि भाव कहाँ चल रहा है, भाव चल रहा है 18,570, तो मैंने 18,500 जो उसके बिल्कुल पास में है, 18,700 जो उसके थोड़ा सा पास में है, तो 700 क्यों लगाया, क्योंकि 700 मेरे लिए रेजिस्टेंस है। रेजिस्टेंस की पुट ऑप्शंस को आपको लगाना है, सपोर्ट की कॉल ऑप्शंस को। इस पॉइंट को नोट कर लीजिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको कहीं नहीं मिलने वाला। ये मेरा प्रीमियम कंटेंट है, क्लासेस में देता हूं मैं, जिसकी फीस अच्छी खासी रहती है, आपसे शेयर करेंगे आने वाले टाइम में अगर आप इंटरेस्टेड होंगे तो। बट यार समझ लीजिए अभी फ्री में, बिल्कुल फ्री में, this is all for you. ये सब आपके प्यार के लिए जो आपने नए चैनल पे मुझे दिया है, आपने इस चैनल को ग्रो कराने में हेल्प किया, ये उस प्यार के लिए है। This is a premium content made free for you guys, ठीक है। तो यहाँ पे 18,500 क्यों लगाया, क्योंकि 18,500 मेरे पास सपोर्ट है। 18,700 क्यों लगाया, क्योंकि 18,700 मेरे पास रेजिस्टेंस है। अब ये ढूंढने के लिए मेरे पास में मेरा टूल भी है, which is a trend trading calculator. तो Nifty के जो लेवल्स हैं मेरे सामने 18,496, ये मेरे पास एक सपोर्ट है, 18,500 का सपोर्ट है। मैंने सुबह कहा था कि Nifty 18,496 के लिए चल रही है, क्योंकि 18,632 के नीचे हमारे पास लेवल क्या था, 18,496। 18,700 मेरा रेजिस्टेंस है, तो 18,700 की पुट ऑप्शंस को मैंने प्लान किया। अब 18,500 का मुझे सपोर्ट दिखाई दे रहा है, तो 18,500 की कॉल ऑप्शन को मैंने ट्रैक किया, तो 18,700 की पुट ऑप्शन में काम किया और बहुत अच्छे पैसे बने। क्यों बने? क्योंकि बाजार ने, देखिए अगर आप ध्यान से देखेंगे, एक रेजिस्टेंस को मार्क किया कीजिए, सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको मार्क करना आता होगा, नहीं आता तो प्लीज लाइव सेशन में मेरे साथ डेली आइए, 9 से 11 डेली लाइव होता है। बाजार में अगर ध्यान से देखेंगे तो 18,640 के आसपास का रेजिस्टेंस है। अगर 640 का रेजिस्टेंस है तो 700 भी तो रेजिस्टेंस हुआ ना, तो 700 की पुट ऑप्शंस मेरी इंटैक्ट हो गई। जब 700 के नीचे है और 632 के नीचे, टीटीसी ने बहुत क्लियरली कहा कि 632 के नीचे we are heading towards at least 18,496, ये तो आना ही चाहिए था। आया क्या? चलो देखते हैं। ये यहां से गिरते गिरते आज का लो पकड़ के देखते हैं 18,486, 496 तो आना ही आना था। और वापस 496 के अगर बाजार ऊपर चलता है तो क्या मिलेगा, वापस से आपके पास में 632 तक के टारगेट आपको दिखाई देते हैं। पर अभी बाजार ने बाउंस वहीं से दिया। अब यहाँ पे आपने 500 की कॉल ऑप्शन को अगर लगा के रखा होता, देखिए दोनों चीज लगाते हैं साथ में ताकि आपको समझ में आए कि कौन सी कॉल ऑप्शन कौन सी पुट ऑप्शन ने कब पैसा दिया। अब ये हमारा Nifty का चार्ट है, बीच में हम लगाते हैं 18,500 की कॉल ऑप्शन को और लेफ्ट लगाते हैं 18,700 की पुट ऑप्शन को और कैनवस कर देते हैं बड़ा। ये देखिए, जब जिस समय Nifty ने डाउनफॉल दिया, वहां से 18,700 की पुट ऑप्शन ने कितना पैसा दिया, वहां से 18,700 की पुट ऑप्शन बढ़ी है देखिए। और सुबह मॉर्निंग में हमने इसको यहाँ ट्रेड किया था, देखिए 9:15 की फर्स्ट कैंडल थी, इसका प्राइस था 83 रुपीज। यहाँ पे मैंने स्टॉप लॉस दिया था सिर्फ 80 रुपीज का, मेरी रीडिंग थी 80 रुपए के नीचे नहीं जानी चाहिए और हमें बहुत अच्छे पैसे मिलेंगे। तो 80 रुपए का बॉटम बना के, 83 का बॉटम बना के यहां से जब बाजार लगातार गिरा तो 18,700 लगातार बढ़ी, 80 का माल एक्चुअली 210 हुआ, पैसा 3 गुना हुआ है ऑलमोस्ट 2.5 टाइम से ऊपर में, ठीक है। कैलकुलेट एग्जैक्टली कर लीजिएगा, इस पे गलतियां निकालने लगेंगे तो मजा नहीं आएगा, राइट। अब यहाँ पे अब जिस समय ये देखिए टाइम देखिए, कौन कहता है, हु सेज कि you can not time the market. 12:30 बजे के आसपास में ये आधे घंटे के आसपास का कंसोलिडेशन था बाजार में। उसके बाद जब ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट आपके, आपको मालूम था 18,496 के ऊपर में ब्रेकआउट है, सपोर्ट है, option chain का भी सपोर्ट था। यहां से जब उसने ऊपर चलना स्टार्ट किया, वापस रीटेस्ट किया, रीटेस्ट करके अपवर्ड मूवमेंट आई तो 18,500 के ऊपर आप पकड़ते, 18,500 के ऊपर चलता है तो कौन सी Strike Price है सोच के देखिए। अभी मैंने आपको समझाया इन द मनी, तो 18,520 के ऊपर जब बाजार चल रहा है तो 18,500 की Strike Price, 18,500 की कॉल ऑप्शन देखिए 12:30 बजे के आसपास में क्या भाव था, 55 रुपए। 55 रुपए की कॉल ऑप्शन बढ़ के होगी 93 रुपीज, पैसा डबल। एक ही दिन में पुट ऑप्शन में पैसा 3 गुना, कॉल ऑप्शन में पैसा 2 गुना, सिर्फ बाइंग करके, नेकेड बाइंग करके। जरूरी नहीं है कि आपको हमेशा ऑप्शंस को राइट ही करना है। वही देखिए, अगर आप राइट करना चाहते हैं तो जिस समय आप 18,700 की कॉल ऑप्शन खरीद रहे थे, ध्यान से समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है, 18,700 की कॉल ऑप्शन जिस टाइम खरीद रहे थे, ये वो टाइम है 9:15 का, जिस समय वो 80 रुपए थी, ये कॉल ऑप्शन थी 132 रुपए। अगर 700 की पुट को खरीद रहे थे, 500 की कॉल को बेच भी तो सकते थे कि मतलब अब यहाँ तेजी नहीं दिखाई दे रही, 500 की कॉल को बेचा होता तो 132 का माल रह जाता 53 रुपए। कितने पैसे बनाते आप? वहीं जिस समय कॉल चलने लगी है उसी टाइम पे देखिए, टाइमिंग मैच कीजिएगा, 12:30 बजे कॉल चलना स्टार्ट हुई है, 12:30 बजे पुट गिरना स्टार्ट हुई है, 12:30 क्या भाव था, 200 रुपए का, 200 रुपए से पुट गिर के आ गई 134 रुपए। एक ही दिन में पैसा 10 गुना कर सकते हैं options trading करके। बट कब करेंगे? जब आपके पास में Strike Price का सिलेक्शन होगा। कौन सी Strike Price पे कब काम करना है, ट्रेंड क्या है, आज सेल ऑन राइज है क्या, आज बाय ऑन डिप्स है क्या, कौन सी स्ट्रैटेजी मुझे लगानी है, ये क्लियर होना चाहिए। ट्रेंड आइडेंटिफाई कीजिए, बिल्डअप्स को आइडेंटिफाई करने की कोशिश कीजिए, Strike Price को सिलेक्ट करने का शायद इससे बेटर वीडियो आपको नहीं मिलेगा। अभी भी पसंद नहीं आ रहा हो तो डिसलाइक कर सकते हैं, पसंद आया हो तो प्लीज एक जेन्युइन फीडबैक आपकी तरफ से बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर इस चैनल पे आपको रियल कंटेंट चाहिए, प्रीमियम कंटेंट चाहिए, तो मैं अपनी जो एक्सपीरियंस है वो आपसे पूरी शेयर करने वाला हूँ। और ट्रेड करने के लिए आपको जो हैंड होल्डिंग चाहिए, जो आपको असिस्टेंस चाहिए, जो मार्केट का एनालिसिस चाहिए, वो देने के लिए सुबह 9 से 11 मिलते हैं डेली। सुबह 9 से 11 आइए, दोस्तों को लेकर आइए, सोशल मीडिया पे शेयर कीजिए इन वीडियोस को, इस चैनल को, इस कंटेंट को, बताइए कि हाँ यहाँ पे रियल एनालिसिस होती है, मार्केट को रियल टाइम पे हम स्टडी करते हैं। Option chain के अलावा मेरे चार्ट के ऊपर में एक भी सिंगल इंडिकेटर नहीं लगा होता है।
This is only because I trust in option chain data, क्योंकि मुझे मालूम है कि ऑप्शन का जो डेटा है दैट इज सुप्रीम, क्योंकि वो डेटा जो है वो स्मार्ट मनी का है, वो एच एन आईज का है, वो एफ आईज का है, वो हेज फंड्स का है। बहुत सारे ऐसे बड़े प्लेयर्स हैं जो हजारों हजारों करोड़ रुपए एक एक Strike Price के ऊपर लगा के बैठे हैं। जब एक एक Strike Price के ऊपर में हजारों करोड़ का दाव खेला जा रहा है तो क्या वो डेटा ऑथेंटिक नहीं है? क्या हम उस डेटा को बिलीव ना करें? क्या हम वही लैगिंग इंडिकेटर्स, मूविंग एवरेजेस, ये वो फलाना दिखाना, इसी पे टाइम वेस्ट करते रहेंगे? दोस्तों इस चैनल के ऊपर मैं सभी के ऊपर वीडियोस लेके आऊंगा, सभी के ऊपर, सभी क्रॉसओवर्स के ऊपर में, मूविंग एवरेज के क्रॉसओवर्स के ऊपर में, इंडिकेटर्स के ऊपर में एक एक इंडिकेटर को एनालिसिस करेंगे, उसको बेस्ट कैसे यूज कर सकते हैं वो देने की कोशिश करूंगा। अगर आप इंडिकेटर बेस्ड TRADING करते हैं तो कौन सा इंडिकेटर आपके लिए कहां बेटर हो सकता है, ये सब वीडियोस आने वाली हैं। जिस इंडिकेटर पे आपको चाहिए वीडियो, कमेंट सेक्शन में जाके जरूर लिखना कि इस इंडिकेटर के ऊपर एक वीडियो बनाऊं या एक स्ट्रैटेजी, सपोज किसी की भी कोई स्ट्रैटेजी आप डिस्कस करना चाहते हैं, आपने सुना है ना कोई मूविंग एवरेज क्रॉसओवर है या फॉर एग्जांपल कोई भी, कोई भी इंडिकेटर या स्ट्रैटेजी आप जानते हैं वो डिस्कस करना चाहते हैं इस चैनल के ऊपर में, आप चाहते हैं कि मैं अपने रूप में, अपनी एनालिसिस में अपने व्यू पॉइंट आपको दूं, तो प्लीज वो जरूर बताएं। कमेंट सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट एक फीडबैक की तरह है। जैसे आपके घर में अगर कोई खाना बनाता है, जब तक आप उसको ये नहीं बताते कि आपने खाना अच्छा बनाया, नेक्स्ट टाइम खाना अच्छा नहीं बनने वाला है। और अगर आप बताते हैं कि हाँ मजा आया, थोड़ी सी कमी थी, थोड़ा चेंज कर लीजिए, नमक ऐड कर लीजिए, मसाला ऐड कर लीजिए, तो शायद आपका जो खाना है वो टेस्टी होगा और आप उसको लॉन्ग टर्म के लिए याद रखेंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि यहाँ जो कंटेंट आपको दिया जाए वो मसालेदार हो, मजेदार हो, स्पार्क से भरा हुआ हो, एनर्जी से भरा हो और आपको फाइनेंशियली मोटिवेट कर सकूं, ये बताने के लिए कि स्टॉक मार्केट में सब कुछ पॉसिबल है। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। आई होप Strike Price को सिलेक्ट करने की प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हुई होगी। अगर अभी भी नहीं हुई है फिर से कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, कोशिश करके एक साथ सेकंड वर्जन लाने की कोशिश करेंगे। Thank you so much for sharing me your precious time. This is Vipul Kaushik, your दोस्त asliscalper। मिलते हैं नौ से ग्यारह डेली live, और कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन हिट रखिए। Bye bye.